Hello friends, Get My University team की तरफ से मैं हूं आशीष। आज मैं आपके साथ में डिस्कस करने वाला हूं बिहार के Private Medical Colleges के बारे में। मैं आपको बताऊंगा कि बिहार के Private Medical Colleges किस हिसाब से पोजीशन हैं। मैं आपको बताऊंगा इनकी बेसिक इन्फॉर्मेशन के बारे में, पासिंग परसेंटेज के बारे में हम डिस्कस करेंगे, क्लिनिकल एनालिसिस के बारे में हम बात करेंगे और साथ ही में हम आपके साथ में डिस्कस करेंगे कि क्या ऑल्टरनेटिव Options हो सकता है अगर आप इन कॉलेजेस को आप ऑप्ट करना चाह रहे हैं। साथ ही में बिहार की काउंसलिंग प्रोसेस में किस तरह का इश्यूज आपको फेस करना पड़ सकता है, इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा ताकि बिहार की काउंसलिंग से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिले। हमारे ये वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को जरूर लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और शेयर भी करिएगा। आइए मैं सबसे पहले आपको बताता हूँ कि क्या-क्या पॉइंट कवर करने वाला हूँ आज के इस टॉपिक में। मैं आपके साथ में डिस्कस करने वाला हूँ बिहार के टॉप, मिड, न्यू और bottom rank Private Medical Colleges के बारे में, जहाँ पे मैं आपको इनकी Highlights बताऊंगा, basic informations, cost breakup, clinical stats, college performance के बारे में, 2020 Allotment analysis और साथ ही में क्या इशूज़ फेस करना पड़ा था बिहार की काउंसलिंग प्रोसेस को अटेंड करते वक्त। ये 2020 की काउंसलिंग हाईलाइट है, जहाँ पे मैंने, अ, एक नटसेल में मैंने सारा इन्फॉर्मेशन आपके लिए रखा है, ताकि आप अगर इस, अ, स्लाइड को भी अगर आप देख लेते हैं तो आपको एक बहुत अच्छा क्लैरिटी मिलेगा बिहार की काउंसलिंग को लेकर के। काउंसलिंग बॉडी देखिए, वेबसाइट से स्टार्ट करें, ये वेबसाइट है, काउंसलिंग बॉडी है, यहाँ पे हम मैंने मेंशन किया है, course offered, seat participation 85% government, 100% private की, राउंड्स काउंसलिंग की कितनी है, राउंड 1, राउंड 2, मॉपअप, और अगर सीट बच गया तो स्ट्रे राउंड भी। सीट्स कितनी थी गवर्नमेंट में 1225, प्राइवेट में 750, नंबर ऑफ कॉलेजेस 10 है गवर्नमेंट में, 6 प्राइवेट, Recognized 9 और 3 यहाँ पे Permitted देखिए 1 है गवर्नमेंट, प्राइवेट में 3। कट ऑफ गवर्नमेंट की रही थी 13,230, प्राइवेट में ओपन सीट्स में 2,30,850 सीट, अ, की कट ऑफ रही थी। मुस्लिम माइनॉरिटी में अगर देखें तो 5,25,664, सिख माइनॉरिटी में 6,31,596, एनआरआई कैटेगरी में 8,11,737। मैंने प्राइवेट ओपन में ये जो कट ऑफ मेंशन किया है, कुछ बिहार के कुछ कॉलेजेस ऐसे भी हैं जहाँ पे बहुत बॉटम रैंक पे भी अलॉटमेंट हुआ, बट उस कॉलेजेस के हिसाब से हम एक जनरलाइज फिगर आपको नहीं दिखा सकते। अ, उस केस में हमने देखा है 156, 149 के भी स्कोर पे वो अलॉटमेंट हुआ, जो मैंने आगे स्लाइड में रखा है, आपको उस पर क्लैरिटी मिलेगी कॉलेज वाइज कहाँ पे कितना कट ऑफ रहा था। अब बेसिक इन्फॉर्मेशन देखते हैं बिहार के Private Medical College की। सबसे पहले Katihar Medical College, जो कि सबसे पुराना कॉलेज है बिहार में प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस में, 1987 में स्टैब्लिश किया है, 150 सीट्स हैं, Recognized है, पीजी रनिंग कॉलेज है, 55 सीट्स हैं एज ऑन डेट पीजी की। माता गुजरी जो सेकंड बेस्ट ऑप्शन है, 1990 में स्टैब्लिश किया गया था, 100 सीटों के साथ में अभी Recognized है और पीजी रनिंग कॉलेज है, 93 सीट्स हैं पीजी की। सबसे ज़्यादा अभी as on date Private Medical College में माता गुजरी में पीजी की सीट्स हैं।
नारायण मेडिकल कॉलेज जो कि सासाराम में थर्ड बेस्ट ऑप्शन है, 2008 में स्टार्ट किया गया था। 150 सीट्स हैं यहाँ पे, Recognized है, पीजी रनिंग कॉलेज है, 70 सीट्स हैं पीजी की। अब बाकी जो तीन कॉलेजेस हैं अब इनको भी आप समझिए। नेताजी सुभाष जिसे 2020 में ही स्टार्ट किया गया है, नया कॉलेज है, बट लोकेशंस का काफ़ी एडवांटेज मिलेगा इनको और ग्रेजुअली ये कॉलेज जिस हिसाब से अपने आप को विजन लेकर के आया है तो कॉलेज काफ़ी डेवलप करेगा। Permitted है एज ऑन डेट, पीजी नहीं है, पीजी की कोई भी सीट यहाँ पे नहीं है। लॉर्ड बुद्धा 2019 में स्टार्ट किया गया है, इनका second batch last year start किया गया और इस साल थर्ड बैच के लिए भी इनको परमिशन मिल गई है। Permitted है as on date. Madhubani medical college वो भी 2019 में स्टार्ट किया गया, डेढ़ सौ सीट्स हैं यहाँ पे, Permitted है एज ऑन डेट, पीजी में अभी टाइम लगेगा इनको स्टार्ट करने में। अब Clinical Stats देखते हैं जिसके बेसिस पे आपको एक आइडिया मिलेगा कि कैसे किस कॉलेज को किस हिसाब से स्टैंड अभी किया जा रहा है। Katihar Medical College चूँकि काफ़ी पुराना है, 716 बेड है यहाँ पे, ऑक्यूपेंसी 79% का है, ओपीडी फुटफॉल ऑलमोस्ट 675 का एवरेज फुटफॉल हमने लिया है, आईपीडी 77 है। सर्जरीज में अब देखें 22 major, 70 minor surgeries. Faculties strength काफ़ी अच्छी है, 166 प्रोफेसर, 32 ट्यूटर्स, 136 रेजिडेंट, सबसे ज़्यादा नंबर्स इस कॉलेज में है। माता गुजरी में देखिए 610 बेड है, 71% का ऑक्यूपेंसी रेट है, 550 ओपीडी है डेली का एवरेज, आईपीडी 54, 26 सर्जरीज होती है मेजर, माइनर 56 जो कि एक अच्छा नंबर है। 173 प्रोफेसर्स हैं जो कि more than Katihar, slightly difference है but still more than that. Tutor कम है यहाँ पे, 37 रेजिडेंट, ये भी कम है। नारायण मेडिकल कॉलेज 695 बेड है जो कि अगर देखा जाए तो आ, माता गुजरी से बेहतर है ये नंबर, 76% का ऑक्यूपेंसी रेट वो भी बेहतर है। ओपीडी 567 है, आईपीडी 51 है, 21 major surgeries, 34 minor, 172 professor, 46 tutor, 60 resident है यहाँ पे। बाकी के तीन कॉलेजेस जो हैं इनमें देखिए काफ़ी डेवलपमेंट की ज़रूरत है, अभी इनको ग्रो करना है, अभी कॉलेज पे काफ़ी फोकस होना चाहिए एडमिनिस्ट्रेशन का, क्योंकि हर एरिया है जहाँ पे इनको अभी वर्कआउट करने की ज़रूरत है। नेताजी सुभाष में अब देखिए 300 बेड के साथ साथ में स्टार्ट किया गया है और 40% जो कि पुअर है बट स्टिल टाइम लगेगा इनको पिकअप होने में। 197 ओपीडी है एवरेज, आईपीडी 21, 11 मेजर, माइनर 22, प्रोफेसर्स 92, जहाँ पे इनको बहुत ज़्यादा वर्कआउट करना है अपने फैकल्टीज़ पे। इन तीनों कॉलेज को इनफैक्ट अपने टीचिंग स्ट्रेंथ को लेकर के काफ़ी मेहनत करना होगा और साथ ही में इनको ये ट्रस्ट क्रिएट करना होगा अपनी ट्रीटमेंट के ऊपर में, ताकि जो लोग हैं यहाँ पे हॉस्पिटल में आए ताकि बच्चों को एक बेहतर एक्सपोजर मिले। बच्चे आए आएंगे कॉलेज में, उनको क्लिनिकल एक्सपोजर चाहिए। अगर वो क्लिनिकल एक्सपोजर तभी होगा जब कॉलेज एक अच्छा ट्रस्ट क्रिएट करेगा। तो हम तीनों कॉलेजेस को एज ऑन डेट अपनी क्वालिटी और हर parameters पे वर्कआउट करने की ज़रूरत है।
Passing performance देखें, Katihar Medical College में सबसे बेहतरीन पासिंग परसेंटेज है 91%, माता गुजरी में 79%, नारायण Medical College सासाराम में 83%, नेताजी सुभाष जो कि लास्ट ईयर ओपन किया गया है, अभी इसका स्टैट्स आया नहीं है, जब आएगा तो हम आपके साथ में शेयर करेंगे। लॉर्ड बुद्धा में 76% का पासिंग परसेंटेज है, मधुबनी में 75% का पासिंग परसेंटेज है। तो parameters मोर और लेस यहाँ पे एक एक्सेप्टेबल फिगर है, पासिंग परसेंटेज स्टिल रियलिस्टिक मुझे लग रहा है क्योंकि ये अगर फिगर है तो इस इसका इसका मतलब ये है कि एकेडमिक्स में थोड़ा सा इनका फोकस अच्छा बना हुआ है, बच्चे मेहनत कर रहे हैं यहाँ पे। Cost breakup पे अब नज़र डालते हैं। Katihar Medical College में अभी लेटेस्ट न्यूज़ जो आई है, इनका फीस रिवीजन हो चुका है। लास्ट ईयर में seven lakh thirty eight thousand fees structure था इनका, two lakh fifty thousand hostel, miscellaneous last year one lakh fifty thousand था, अब वन लाख सेवेंटी थाउजेंड हो गया। ट्यूशन फीस इनकी बढ़ के नाइन लाख थर्टी फाइव थाउजेंड हो गई है। तो ओल्ड फीस स्ट्रक्चर देखा जाए तो टोटल कॉस्ट पड़ रहा था eleven lakh thirty eight thousand, वो बढ़ करके थर्टीन लाख फिफ्टी फाइव थाउजेंड हो गया है। माता गुजरी में एज ऑन डेट अभी कोई अपडेट नहीं आया है इनकी फीस रिवीजन का, अगर कल को आता है तो हम बाकी कॉलेजेस की भी फीस रिवीजन का आपको अपडेट देंगे। Eight lakh thirty eight thousand tuition fees, two lakh sixty thousand hostel, miscellaneous two lakh, twelve lakh ninety eight thousand का कॉस्ट पड़ता था माता गुजरी में। नारायण मेडिकल सासाराम में थर्टीन लाख वन थाउजेंड का, नेताजी सुभाष काफ़ी expensive eighteen lakh seventy five thousand, Lord Buddha Saharsa में फोर्टीन लाख ट्वेंटी थ्री थाउजेंड का पर एनम का एक्सपेंस। मधुबनी अगेन काफ़ी कॉस्टली eighteen lakh twenty five thousand. Reason ये है कि इनका हॉस्टल काफ़ी एक्सपेंसिव है, थ्री लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड में टू सीटर एसी अकोमोडेशन वो देते हैं, बट ओवरली चार्ज है ये। अब ये Allotment analysis है 2020 की। Katihar Medical College में लास्ट सीट जो अलॉट हुई थी 477 पे, राउंड वो था मॉपअप का। इस स्कोर पे हमारे हिसाब से बेहतर Options ऑल्टरनेटिव हो सकता था शारदा, बहुत अच्छा ऑप्शन होता। जेएसएल राजमुंद्री भी एक अच्छा ऑप्शन होता, भास्कर हैदराबाद भी एक अच्छा ऑप्शन हो सकता था, बट स्टिल आपने ये ऑप्ट किया, मे बी एक आपको क्लैरिटी नहीं थी कि अल्टरनेटिव Options आपके पास में और क्या हो सकते थे। अगर अर्ली डिसीजन लेते तो आपको इस तरह के ऑल्टरनेटिव अच्छे Options भी मिलते। माता गुजरी 439 पे अलॉट हुआ था मॉपअप राउंड में आखिरी seat. Rohilkhand, Muzaffarnagar, Katuri medical college Guntur, ये सब अच्छे Options ऑल्टरनेटिव हो सकते थे। नारायण Medical College जो कि सासाराम में 395 के स्कोर पे आखिरी सीट अलॉट हुई थी मॉपअप राउंड में। हेरिटेज वाराणसी और रामा हापुर एक अच्छा ऑप्शन हो सकता था। नेताजी सुभाष 157 पे ये अलॉट हुआ था, इतने कम स्कोर पे ऐसे भी कोई Options होते नहीं, इसलिए मैंने कोई अल्टरनेटिव Options नहीं बताया, कोई चॉइसेस अवेलेबल नहीं थे। लॉर्ड बुद्धा अगेन 156 काफ़ी लो स्कोर पे, आपके पास में कोई चॉइस नहीं है, आपको जो ऑप्शन मिल रहा है आपको लेना ही पड़ता है, नो अदर चॉइस। आपको ये करना चाहिए था, बेहतर था कि आप थोड़ा वेट करते, एक साल और प्रिपेयर करते, थोड़े अच्छे मार्क्स के साथ में बेहतर कॉलेज के लिए आप जाते हैं। स्टिल अब आखिरी ऑप्शन में देखते हैं Madhubani Medical College 149, अगेन काफ़ी लो स्कोर है, मॉपअप राउंड में ये अलॉट हुआ था।
इसके बाद में भी इनकी सीट्स खाली रह गई थी, तो इन्होंने स्टे वैकेंसी राउंड में भी लोगों को कॉल किया था कि आप सीट अलॉटमेंट के लिए आ सकते हैं। एक करियर मेडिकल कॉलेज लखनऊ में ये एक अच्छा ऑप्शन हो सकता था, क्योंकि Madhubani Medical College की कॉस्ट काफ़ी हाई है, इसलिए मैंने करियर का एक ऑप्शन दिया। लॉर्ड बुद्धा में कॉस्ट कम है, इसलिए ये ऑप्शन मैंने यहाँ पे नहीं दिया। अब बिहार की काउंसलिंग में किस तरह का इश्यूज आपको फेस करना पड़ सकता है ये समझिए। किसी भी स्टेट की काउंसलिंग स्ट्रक्चर को आप बिना समझे वहाँ पे पार्टिसिपेट नहीं करिए, वो बहुत ज़रूरी है कि किस हिसाब से एलिजिबिलिटी में आपका स्टैंड होता है क्लियर। फॉर्म फिलिंग रूल को ज़रूर समझिएगा, क्योंकि बिहार में हमने जैसे देखा था कि राउंड वन में फॉर्म फिलिंग अलाउ किया गया था, राउंड टू में फॉर्म फिलिंग बिल्कुल अलाउ नहीं किया गया था। मॉपअप राउंड में कुछ बच्चों की तरफ से मैंने देखा था उनको काफ़ी कन्फ्यूजन हो गया था, इसलिए क्योंकि बाकी जितने स्टेट हैं हर जगह पे ये रूल नहीं है, बट यहाँ पे है ये रूल कि आपने राउंड वन में अप्लाई किया, आपको सीट नहीं मिली है, आप मॉपअप राउंड में कंटिन्यू करना चाहते हैं तो आपको फिर से रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो ये कन्फ्यूज़न है, क्योंकि अगर आपको ये लगा कि, कि मैंने तो रजिस्ट्रेशन किया हुआ है, मुझे करने की ज़रूरत नहीं है, तो आप ऐसे केस में मॉपअप राउंड से बाहर हो जाएंगे। फॉर्मेलिटीज़ पोस्ट अलॉटमेंट पे बहुत ज़्यादा क्लैरिटी नहीं देते हैं, इनकी नोटिफिकेशंस में इतनी डिटेल्स इन्फॉर्मेशन नहीं है कि आपको अलॉटमेंट के बाद में क्या करना है, आपको कहाँ पे रिपोर्टिंग करना है, कॉलेज में रिपोर्ट करना है या कोई नोडल सेंटर है। मैं बता देता हूँ, आपके अलॉटमेंट के बाद में आपको पटना में जो इनके काउंसलिंग सेंटर है वहाँ पे आपको रिपोर्टिंग करनी, फिर आपको जाके कॉलेज में फाइनल रिपोर्टिंग करना है। Mop up participation rule for existing मैंने ऑलरेडी बता दिया कि फॉर्म फिलिंग रूल में वो फॉल करता है, आपको मॉपअप में पार्टिसिपेट करने के लिए फिर से रजिस्ट्रेशन करना होगा। राउंड्स टू फोकस, अगर कम स्कोर पे आप ऑप्शन चाह रहे हैं कि आपको बेहतर कॉलेजेस मिलने मिल जाए, जैसे Katihar Medical College या माता गुजरी या फिर नारायण मेडिकल कॉलेज, तो सबसे बेहतर राउंड होगा वो मॉपअप राउंड होगा। पहले राउंड में कट ऑफ काफ़ी हाई रहता है क्योंकि फ्री एग्जिट है, बच्चे फॉर्म फिलिंग करते हैं और भी स्टेट में ऑप्शंस को एक्सप्लोर करते रहते हैं। सिक्योरिटी डिपॉजिट 2019 काउंसलिंग में रखा गया था, बट 2020 में इसे नहीं रखा गया था। मे बी 2021 की काउंसलिंग प्रोसेस में अगर कोई भी चेंजेस आया तो वो मैं आपको अपडेट करूंगा। एप्लीकेशन फ़ी पेमेंट इशू भी एक एक इशू था जो हमने ऑब्जर्व किया था, कई लोगों ने ये कंप्लेन रेज किया था कि उनके पैसे तो कट गए बट बिहार की काउंसलिंग बॉडी की तरफ से उनको कोई कंफर्मेशन नहीं मिला और उनको चॉइस फिलिंग के लिए आगे अलाउ भी नहीं किया जा रहा था। तो ऐसे केस में आपकी पेमेंट अगर फंस जाते हैं तो आप रीपेमेंट करने का कोशिश करिए, क्योंकि वो जो एक्सेस पेमेंट होंगे वो आपको रिफंड कर दिया जाएगा। अदरवाइज आप इंस्टेंटली काउंसलिंग बॉडी को आप मेल करिए, उनको कॉल पे आप रीच करिए, आपकी इश्यूज को इस हिसाब से सॉल्व कर दिया जाएगा। तो आशा करता हूँ आने वाली बिहार की काउंसलिंग प्रोसेस में आप बेहतर अप्रोच के साथ में काउंसलिंग अटेंड करेंगे, एक बेहतर क्लैरिटी के साथ में। कोई भी आपको कन्फ्यूज़न हो या आपकी कोई क्वेरी रह गई हो तो हमारे कमेंट बॉक्स पे ड्रॉप करिए। साथ ही में काउंसलिंग से रिलेटेड कोई भी आपको पर्सनलाइज सेशंस या पेड काउंसलिंग की रिक्वायरमेंट हो तो हमारी टीम के साथ में आप seven six seven eight six seven six double zero one पे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।
होपफुली हमारा ये वीडियो पसंद आया हो और एक एनालिसिस के बेसिस पे आपको एक क्लैरिटी मिली होगी और आप कॉलेजेस को अच्छी तरीके से समझ पा रहे होंगे। अगर हमारे ये पसंद आया है वीडियो तो हमारे चैनल को ज़रूर लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर भी करिए। Thank you.
Say hello to GMU, the one-stop shop for all your admission needs. We introduce you to the finest universities and help find the best fit based on your profile. We help with applications and assist with documentation, visas, and even accommodation. With over a decade's worth of experience, 40 university partners in 10 countries worldwide, and more than 5,000 satisfied students, GMU does it all. Fix a meeting with us today.